जैने दोस्तों वंदी महातरम। ऐसा लगता है साउध अफरिकान तो ठेका लेकर रखा हुआ है कि जितने भी असोसियेट देश हैं उन सब का मोटिवेशन, मनोबल, विल्पावर, इच्छा शक्ती हर एक चीज को बढ़ाने का काम सिर्वो ही खुद करेंगे। अभी कुछ दिनों पहले की बात है अफगानिस्तान से ये लोग 2-1 से सीरीज हार गए थे और अब यहाँ पर आर्लेंड से भी हार गए हैं T20 मैच में यह नहीं कहरा कि टीमें कमजोर हैं देखी अगर हम लोग बात करें सिर्वे तो तो मतलब अफगानिस्तान को तो कमजोर आ एक टीम जिसमें की महारती भरे हुए हैं उस टीम का ऐसा है तरनल साथ अफरीका और आर्लेंड के बीच में T20 सीरीज का दूसरा मुकाबला 29 सितंबर को अबुधाभी के शेख जायद स्टेडियम में खेला गया इस मुकाबले में आयरिश टीम ने इतिहास रच डाला आर्ल दस रनों से मैच हार गई इस जीत के साथ ही आयलेंड ने दो मैचों की T20 सीरीज को एक एक से बराबर कर लिया है साथ अफरीका ने पहला T20 मैच आठ विकेट से जीता था आयलेंड के जीत के हीरो की अगर हम लोग बात करें तो वो रहे रॉस अडायर और मार्क अडायर अपने अर बल्लेबाज रॉस अडायर ने 58 बॉल्स में 100 रंस की एक बड़ी आइनिंग खेली जिसमें की 5 चौके और 9 चुके शामिल थे वही कप्तान पॉल स्टरलिंग ने 31 बॉलों पर 52 रनों की पारी खेली जिसमें करीब 7 चौके और एक चुक का शामिल रहा रॉस और स्टरलिंग ने मिलकर करी 13 ओवरों में 137 रनों की पार्टनर्शिप भी करी हलाकि उसके बाद आइरिश टीम मोमेंटम बरकरार नहीं रख पाई और वो 200 रनों के आकड़े तक नहीं पहुँच सकी देखा जाये तो रॉस अडायर ऐसे तीसरे आईरिश बल्लेबाज हैं जिन्होंने टीटोंटी इंटरेशनल में शतक जड़ा हो इससे पहले किविन ओब्राइन, पॉल स्टरलिंग ऐसा कर सके थे साथ अफरिका की ओर से वियान मुल्लर ने सरवादिक दो विकेट निकाले बट कोई ज़ादा टीम के वो काम नहीं आए टार्गेट का पीछा करते हूँ साथ अफरिका टीम की जो शुरुआत थी वो अच्छी रही रियान विकेल्ट और रीज हेंडिक्स ने सिर्फ साड़े पांच ओरों में 50 रन सी पार्टनर्शिप कर डाली इसके बाद हेंडिक्स ने मैथ्यू बिट्सक्या की साथ मिलकर दूसरे विकेट के लिए भी 70 रन से जोड़े अफ्री टीम का स्कोर एक समय पर 12 ओरों में एक विकेट पर 121 रन था और वो मुकाबले में बहुत मजबूत दिख रहे थे लेकिन उसके बाद अफ्रिकी टीम चोक कर गई जिसके लिए वो फेमस है और लगतार उनके विकेट्स गिरते चले गए साथ अफ्रिका की ओर से रिजा हैंडिक्स और ब्रिट्सके ने 59-59 रन वना है वहीं रिकल्टन के बल्ले से करीब 36 रन निकले कप्तान इडिन माकरम ने आठ और टिस्टन स्टब्स ने बल्ले से निराश किया तेज बोलर माक अडाया ने चार उवरों में 31 रन दे कर चार विकेट लिये वहीं ग्राहम यूम को तीन विकेट मिलक मैं लेकिन अब यहाँ पर आप देखिए ना कि साउथ अफ्रिका की टीम को अगर आप इस समय देखें तो कहीं से कहीं तक भी कोई विक टीम नहीं लगती जैसा कि मैं आपको बताया पहले अफगानिस्थान और अब आरलेन ने जिस तरीके से साउथ अफ्रिका को हराया है या तो साउथ अफ्रिका की कोई टैक्टिक्स फेल हो रही है या फिल टीमों को वाकई में अब साउथ अफरीका को चोक करने का तरीका समझ में आ चुका है कमेंट का कि जरूर बताएगा कि आपका इस बारे में क्या कुछ कहना है मेरे सुनी फिलालत नहीं जाएं जाए भारत